इंडिया ब्लॉक में नेतृत्व को लेकर चल रही खींचतान पर आरजेडी नेता लालू प्रसाद यादव का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को इंडिया गठबंधन का नेता चुना जाना चाहिए और कांग्रेस का विरोध इस फैसले में कोई मायने नहीं रखता है। लालू यादव ने इस दौरान जोर देकर कहा कि बिहार में अगले साल चुनाव है और उनकी पार्टी सत्ता में जरूर आएगी। आप सबसे पहले कांग्रेस और इंडिया गठबंधन को लेकर लालू यादव का बयान सुनिए।
कांग्रेस की ओर जताने से नहीं होगा। ममता को दो।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यात्रा पे जा रहे लालू जी।
अच्छा है जा रहे हैं तो अब तो नैन नैन सेकने जा रहे हैं।
नेतृत्व तो ममता जी को दे दिया जाए।
हाँ दे दे।
पच्चीस में बोल रहे हैं सरकार फिर से बना रहे हैं लालू जी।
हाँ बनाएँगे हम लोग।
नीतीश कुमार दावा कर रहे हैं कि 225 सीट जीतेंगे एनडीए।
अरे पहले आँख सेके ना अपना, जा रहे आँख सेक।
इससे पहले भी बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने भी कहा था कि उन्हें टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी या इंडिया ब्लॉक के किसी भी सीनियर नेता द्वारा गठबंधन का नेतृत्व करने पर कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन इस फैसले पर सभी पार्टियों की सहमति जरूरी है। मालूम हो कि अगले साल बिहार में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और ऐसे में लालू और सारे दलों का ऐसा बयान कांग्रेस और राहुल गांधी के लिए बड़ा झटका साबित हो सकता है। सोमवार को ही बीजेपी सांसद और केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू ने राहुल की गठबंधन में भूमिका पर सवाल खड़े किए थे और कहा था कि कई लोग राहुल के नेतृत्व से नाराज हैं। अब आपको किरेन रिजिजू का ये बयान भी सुनवाते हैं।
कांग्रेस और उनके इंडी गठबंधन में क्या चलते हैं, हम उसमें कोई हस्तक्षेप करने का कोई इरादा नहीं रखते हैं। लेकिन हमको भी सुनाई दिया कि इंडी गठबंधन में राहुल गांधी को नेतृत्व लेकर के सबने सवाल उठाया है और कहा है कि राहुल गांधी से इंडी गठबंधन नहीं संभाला जाता है, उसके पास नेतृत्व का कोई क्वालिटी नहीं है। अब राहुल गांधी के पास लीडरशिप क्वालिटी नहीं है, उसे कांग्रेस डूबता है या इंडी इंडी गठबंधन का जो कमजोरी होता है, तो उसमें हमको क्या कहना है। हमको तो सरकार चलाना है, देश को सेवा करना है। मोदी जी के नेतृत्व में हम देश को किस तरीके से सेवा करें, हमारा ध्यान उसी में केंद्रित रहेगा।
तो लालू और किरण रिजिजू के बयान से ये साफ होता है कि गठबंधन में राहुल के नाम को लेकर खींचतान बहुत जोरों से चल रही है और सारे गठबंधन के नेता चाहते हैं कि राहुल की जगह पर किसी और को बैठाया जाए। अब जब ममता बनर्जी से ये पूछा जाता है कि वे एक मजबूत भाजपा विरोधी नेता होते हुए भी इंडिया गठबंधन की कमान क्यों नहीं संभालती हैं, तो वो जवाब देती हैं कि अगर मौका मिला तो मैं इसका सुचारू रूप से संचालन करूंगी। मैं बंगाल से बाहर नहीं जाना चाहती, लेकिन मैं इसे यहीं से चला सकती हूं। कांग्रेस ने ममता बनर्जी की भूमिका को लेकर एक अलग रुख अपनाया है। बिहार कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह ने कहा कि ममता बनर्जी की पार्टी केवल बंगाल तक ही सीमित है और उनका व्यक्तित्व राष्ट्रीय स्तर पर उतना प्रभाव नहीं डालेगा। वहीं शिवसेना यूबीटी के सांसद संजय राउत ने ममता की राय का सम्मान करते हुए कहा कि वे चाहते हैं कि ममता उनके साथ रहें। उन्होंने कहा कि अगर कोई छोटे मोटे मतभेद हैं तो वो कोलकाता जाकर ममता बनर्जी से इस पर बातचीत करना चाहेंगे। इससे पहले समाजवादी पार्टी ने भी ममता बनर्जी के नाम पर सहमति जताई थी। अब इन सारे नेताओं के ऐसे रुख अपनाने पर साफ होता है कि गठबंधन में जरूर राहुल के नेतृत्व को लेकर नाराजगी है और गठबंधन के नेता नहीं चाहते हैं कि राहुल गांधी अब इंडिया ब्लॉक की लीडरशिप संभालें, जिससे जाहिर होता है कि शायद अब इंडिया गठबंधन में राहुल की लीडरशिप जल्दी ही हाथ से जा सकती है। तो राहुल गांधी की लीडरशिप पर आप क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही साथ देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें jansatta के साथ।